नमस्कार दोस्तों, इनकी वर्तमान आयु 47 इयर्स है और ये काफ़ी अच्छा पाम है। बहुत सारी खासियतें हैं, जैसे ग्रहों के उभार, तो व्यक्ति काफ़ी कंफर्टेबल जीवन जीता है और इनका पाम में देखे तो यहाँ पर स्पेस ज़्यादा मिला हुआ है, तो व्यक्ति ज़्यादा सफल भी होता है जीवन में। और अंगूठा काफ़ी स्ट्रांग है, तो स्ट्रांग व्यक्तित्व होगा। एक अंग्रेजों के हाथ में जिस तरह का अंगूठा होता है उस तरह का अंगूठा इनके हाथ में। और फर्स्ट फैलेंज तो काफ़ी बड़ा है और सेकंड फैलेंज भी काफ़ी बड़ा है, तो व्यक्ति लॉजिक के साथ भी बातें समझा सकता। प्लस फर्स्ट फैलेंज तो इतना बड़ा है कि जिद काफ़ी होगी, पर फिर भी मैं कहूँगा नुकीला कम है, तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा ध्यान भटकता भी है व्यक्ति का। फर्स्ट उंगली काफ़ी बैंड हो रही है, तो बहुत ज़्यादा धार्मिक व्यक्ति होंगे। इनकी धर्म की आस्था बहुत ज़्यादा होगी। दो तीन जगह पर दिख रही है, एक तो इस उंगली के कारण, एक इनके यहाँ पर गुरु वाले कंप्लीट बना हुआ है, ये भी व्यक्ति को धार्मिक बनाता है। तीसरी चीज, यहाँ पर एक फिश साइन है। ये फिश साइन को पैसे से कोई लेना देना नहीं, ये व्यक्ति की धार्मिक आस्था डिफरेंट टाइप की होती है। आप और हम जिस तरह से धर्म को मानते हैं वैसे ये लोग नहीं मानते, और ये काफ़ी बड़ी साइन है। तो इनके धर्म की आस्था डिफरेंट टाइप की और काफ़ी तीव्र होगी। ये अपनी पत्नी को भी नहीं समझा पाते कि ये किस तरह से मानते हैं, इनकी धर्म की व्याख्या क्या होती है। और साधारण लोगों को ये समझाने बैठे, पहले तो ये समझा नहीं पाएंगे और सामने वाला अगर समझने की कोशिश भी करेगा तो उसके माइंड में नहीं बैठेगा। तो इस तरह की डिफरेंट सोच रहती है धर्म के बारे में। गुरु वलय भी इनको धर्म की और ज़्यादा अग्रसर करता है। बहुत बार देखा गया है किसी न किसी मंदिर के ट्रस्टी या कर्ता धर्ता बनते, या व्यक्ति अगर पढ़ा लिखा है तो थोड़ा सा डिफरेंट वे में जाता है, स्पिरिचुअलिटी में जाता है। पहले के जो ज़माने के जो लोग होते थे उनके हाथ में जब इस तरह का गुरु वलय मिलता था तो देखा जाता था कि बुढ़ापे में वो कोई ना कोई मंदिर का कार्यभार संभालते। पर आज लोग पढ़े लिखे हैं तो थोड़ी सी लैंग्वेज चेंज हो गई, स्पिरिचुअलिटी की ओर झुकाव ज़्यादा होता है। पर कहीं ना कहीं किसी ना किसी रूप से धर्म शामिल जरूर होता है उसमें। और ये उंगली भी अच्छी खासी बैंड हो रही है, तो इनकी ये तीन साइनें इनको धार्मिक शो कर रही है।
छोटी उंगली थोड़ी सी छोटी रह रही है, फ़र्स्ट फैलेंज तक नहीं पहुँच रही, तो व्यक्ति फाइलिंग, डॉक्यूमेंटेशन, चीज़ों को संभाल कर रखना है, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट्स में कहीं ना कहीं कमज़ोर होता है। आज नहीं कल रख देते डॉक्यूमेंट को, थोड़ी देर में रखते, इस तरह की इनकी मानसिकता रहती है। और रखा होगा तो समय पर याद नहीं आएगा कहाँ रखा है, और अच्छा खासा समय व्यस्त होता है, वेस्ट होता है। दूसरा, अकाउंट्स थोड़ी देर में देखते, बाद में देखते, इस तरह की इनकी मानसिकता होती है। ये लोग पार्टनरशिप करें तो उतनी अर्निंग नहीं कर पाते, खुद का भी बिजनेस करते तो कहीं ना कहीं अकाउंट्स के लिए ये पीछे रहते, जो इनको मिलना चाहिए कहीं ना कहीं माइनस पॉइंट होता है इन चीज़ों का। दूसरा अगर देखें तो मनी, पैसा तो ये उंगली कमा देती है, पर मनी मैनेजमेंट में कहीं ना कहीं कमज़ोर रहते हैं व्यक्ति। अब इनके बुध पर्वत की ओर चलते, बुध पर्वत को देखे तो अपने आप में उभार है, तो व्यक्ति सुंदर होता है और बहुत सारी लाइनें जब होती है तो आप व्यापार कुशल तो होते हो, पर साथ में थोड़ी सी सेवा भाव भी आता है, यानी दया भाव भी व्यक्ति में रहता है। तो ये दोनों चीज़ें हैं और थोड़ा सा बुध का उभार यहाँ पर ज़्यादा है तो नाम के प्रति भी व्यक्ति को ज़्यादा पड़ी रहती है। मुझे यहाँ पर एक तरह का स्क्वायर दिख रहा है, ये स्क्वायर काफ़ी बड़ा है तो व्यक्ति का बहुत फैला हुआ कामकाज होता है। जब इस तरह का, चाहे वो जॉब करता हो तो भी फैला हुआ मल्टी सिटी काम मिलता है, और अगर वो बिजनेसमैन है तो भी व्यक्ति का फैला हुआ कामकाज होता है। तो ये काफ़ी प्लस साइन है। दूसरी साइन है ये ट्रायंगल, लंबा सा ट्रायंगल बना हुआ है, यहाँ पर कर्सर मेरा इतना पतला चल नहीं रहा है। ये ट्रायंगल भी अगर शनि पर्वत पर होता है, सूर्य पर्वत पर, तो व्यक्ति को काफ़ी समृद्धि देता है। और एक अच्छी साइन है जो यहाँ से चली, यहाँ तक चली और यहाँ से फिर वापस, और ये कंप्लीट है। कहीं पर भी अगर इन इनके पाम पर इंक लगाई जाए तो ये कंप्लीट आएगी। ये कंप्लीट शुक्र वलय है। इस तरह का वलय व्यक्ति जैसे ही जन्म लेता है, परिवार भी संपन्न बनता है और शुक्र वलय वाले लोग काफ़ी अच्छे समृद्ध बनते हैं। पैसे के मामले में ये काफ़ी संपन्न होते हैं, पैसा कमाने में। अच्छा पाम हो तो व्यक्ति करोड़ों रुपया भी कमाता है। तो ये एक प्लस पॉइंट है। और इसी पाम को देखें तो ये दो जगह पर शुक्र वलय, जैसे महिलाओं को मोनोपोज आता है, वैसे शुक्र वलय वालों को भी देखा है, 45 के आसपास इनकी भावनाएँ काफ़ी तीव्र बनती है। एक तो जवानी के समय तीव्र बनती है भावनाएँ, और एक 40-45 के आसपास इनकी भावनाएँ तीव्र बनती है। उस समय व्यक्ति को काफ़ी कंट्रोल सीखना पड़ता है। जवानी में तो कंट्रोल सीख जाते धीरे धीरे, पर वापस 45 के आसपास व्यक्ति में एक तीव्र भावनाएँ जागती है। तो ये चीज़ भी व्यक्ति के जीवन में होती है, पर फिर भी दो चार सालों में कंट्रोल सीख जाते और फिर वापस नॉर्मल हो जाते। पर ये पैसा में व्यक्ति को काफ़ी हेल्प करती है इस तरह की। और मल्टीपल प्रॉपर्टी की साइन भी इनके हाथ में बनी हुई है, छोटी पर बनी हुई है, तो व्यक्ति मल्टीपल प्रॉपर्टियाँ भी बनाता है। यहाँ पर देखें तो फेट लाइन एक ये चल रही है जो सूर्य पर्वत की ओर देख रही है, तो हो ना हो जीवन में विदेश से भी धन आय के साधन इनके निर्माण हुए होंगे। और एक इस तरह से चलकर इस तरह से आगे चढ़ रही है और एक फेट लाइन यहाँ से निकली, तो ये मल्टीपल इनकम के इंसान दिख रहे, क्योंकि बहुत सारी फेट लाइन है और अप टू एंड तक चल रही है, तो बुढ़ापे तक इनकम की कोई कमी रहने वाली नहीं है। और जब शुक्र वलय किसी रेखा को काटता है तो उससे कोई नुकसान नहीं जाता। जैसे हृदय रेखा और माइंड लाइन धन रेखा को काटती है तो उस समय कोई नुकसान नहीं होता, और हृदय रेखा भी काटती है तो कोई नुकसान नहीं होता। वैसे शुक्र वलय भी जब आपकी धन रेखा को काटता है तो कोई नुकसान नहीं होता। हाँ, ये शुक्र वलय ना हो और कोई नॉर्मल रेखा हो तो व्यक्ति को थोड़ा सा नुकसान जाता है। इनका गुरु पर्वत देखे तो मुझे यहाँ पर थोड़ा सा उभार ज़्यादा दिखता है। तो जनरली देखा गया है इस तरह के उभार में कभी ना कभी पारिवारिक समस्याएँ क्रिएट होती है और पति पत्नी के बीच में भी मतभेद होते हैं। और इस गुरु वलय की तो हमने डिस्कशन अच्छी खासी कर ही ली है। और ऐसे देखा जाए तो गुरु पर्वत अच्छा है, ज़्यादा तकलीफें नहीं होगी, पर थोड़ी सी हो सकती है, वाद विवाद रहता होगा। अंदरूनी मंगल बहुत ज़्यादा मजबूत भी, भी मजबूत भी नहीं है और ज़्यादा खराब भी नहीं है, तो मध्यम टाइप का अंदरूनी मंगल है, तो शरीर की एनर्जी मध्यम टाइप की होगी, मध्यम से थोड़ी अच्छी होगी। और बाहरी मंगल तो देखने लायक है, जब किससे मिलते होंगे तो एनर्जी के साथ मिलते होंगे, और संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है। अब चंद्र पर्वत पर काफ़ी अच्छा चंद्र पर्वत होकर मुझे एक क्रॉस साइन दिख रही है। इस तरह की क्रॉस साइन अगर चंद्र पर्वत पर बन गई तो व्यक्ति को निराशा भाव छाता है, जीवन के प्रति डर लगता है कि आज मैं जिस पोजीशन पर हूँ कल नहीं रहा तो। ये जो डर है, मैं इसका उपाय दूंगा, ये डर व्यक्ति को सताता है। और इनका पाम इतना अच्छा है कि इनको डरने की कोई आवश्यकता ही नहीं है। और अच्छी खासी एक बुध रेखा भी इनके पाम पर बनी हुई है।
तो उसके द्वारा मनी ट्रायंगल भी बन रहा है। तो कोई टेंस लेने की इनको आवश्यकता ही नहीं है, अच्छी खासी इनकम के स्रोत बने रहेंगे। हाँ, हो सकता है थोड़ा सा खर्च का पैमाना ज़्यादा हो, क्योंकि शुक्र पर्वत अच्छा है तो व्यक्ति अच्छी तरह से जीता है, पर मनी ट्रायंगल है तो ज़्यादा टेंस लेने की ज़रूरत नहीं, और अच्छी खासी बुध रेखा भी है तो सफल व्यक्ति के रूप में ये जीवन भर जिएंगे। अब यहाँ पर देखें तो शुक्र पर्वत भी काफ़ी एक फुटबॉल की गेंद की तरह है और साथ में गुरु पर्वत भी साथ मिला हुआ है, प्लस यहाँ पर स्पेस ज़्यादा है, प्लस शुक्र वलय है, कोई कमी ही नहीं है इनके हाथ में, तो अच्छी पोजीशन पर होंगे ये, और ये दोनों मिलकर अच्छा खासा धन व्यक्ति को जीवन में देते, तो कोई कमी नहीं है। शुक्र पर्वत वाला थोड़ा सा शौकीन किस्म का इंसान रहता है, अच्छे कपड़े पहनता है, अच्छी तरह रहता है, अच्छा घूमता है, ये सारे गुण होते हैं, पर कमाने में भी व्यक्ति एक्सपर्ट होता है, तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। अब यहाँ पर इनकी हृदय रेखा देखें तो यहाँ से शुरुआत हो रही है शनि पर्वत से, पर घुमाव भी ले रही है, और यहाँ पर छोटी दो फ्लड लाइनें भी है, तो व्यक्ति कहीं दुखी भी हो तो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद कोई ना कोई खुशी के पल ढूंढता है। और ये लगभग शनि पर्वत से ही शुरू हो रही है, तो तीन तरह का माइंड होता है। एक तो आंख खुलते ही पैसा कैसे कमाना, पैसे के बारे में सोचना, चौबीसों घंटा पैसा केवल जो सोते समय इनके दिमाग से पैसा निकलता है, उसके सिवा पैसा कैसे कमाना उसके बारे में सोचते, कामुक होते, और तीसरी होती है कभी-कभी फिजिकल बनते, पर इनकी कव ले रही है हृदय रेखा, तो थोड़े से भावुक भी होंगे और भावनाओं में भी निर्णय लेने वाले व्यक्ति होते हैं। तो ये बेस्ट हार्ट लाइन है और इस हार्ट लाइन पर कोई भी कमी नहीं है। थोड़ी सी डार्क है तो उतनी तो आपाधापी किसी भी के भी जीवन में होती है, तो कोई ज़्यादा टेंस लेने वाली हृदय रेखा नहीं है, काफ़ी अच्छी हृदय रेखा है। इनकी सारी लाइनें काफ़ी कंफर्टेबल है। इनकी माइंड लाइन देखे तो कंप्लीट गुरु पर्वत से शुरू होकर सीधी यहाँ तक चल रही है, और यहाँ से जब शुरुआत होती है तो व्यक्ति बहुत महत्वाकांक्षी होता है और अपनी महत्वाकांक्षा पूरी भी करता है। और चंद्र पर्वत पर जब छूती है तो इमेजिनेशन पावर बढ़ता है व्यक्ति का, और घर में किसी एक व्यक्ति को ज़्यादा बोल बोल करता है, पर इतनी भी झुक नहीं रही है कि ज़्यादा टेंस हो, और थोड़ा सा बुढ़ापा आने पर धार्मिक भी होता है। और इनका चंद्र पर्वत भी इतना अच्छा है, हो ना हो इनका विदेश से संबंध आता ही होगा किसी न किसी रूप से, क्योंकि काफ़ी अच्छा चंद्र पर्वत है, इनको काफ़ी कंफर्टेबल सोच देता है। इमेजिनेशन पावर, रिफाइंड सोच, निर्णय शक्ति सभी पक्ष अच्छे होंगे। और इनकी अगर जी माइंड लाइन को देखे तो काफ़ी कंफर्टेबल चल रही है, काफ़ी कंफर्टेबल, कुछ भी टूट फूट कुछ भी नहीं है, कंफर्टेबल चल रही है। इनकी जीवन रेखा देखे तो जीवन रेखा भी शुक्र वलय आने के बाद ज़्यादा टेंस नहीं होता व्यक्ति को, और यहाँ से एक बड़ा सा ऑफशूट इनके जीवन में आया होगा। तो 25 के आसपास इनके जीवन में ट्रिमेंडस सफलता इनको मिली होगी, और उसके बाद 25 के आसपास एक दो साल आगे पीछे भी हो सकते, और ये निकली जीवन रेखा और यहाँ आकर चेंज ओवर हो रहा है। मैं इसके बारे में डिस्कस करूँगा। एक राहु रेखा उम्र 36 के आसपास काट रही है, एक राहु रेखा 40 के आसपास काट रही है, और एक रेखा 44, 45 के आसपास काट रही है। इस पीरियड में कोई ना कोई तीनों पीरियड में आर्थिक नुकसान इनको जीवन में गया होगा, और उसके बाद कोई राहु रेखा इनको स्ट्रांगली काट नहीं रही है और अच्छी खासी आगे बढ़ रही है। और यहाँ पर एक लगभग उम्र 55 या अट्ठावन के आसपास एक चेंज ओवर आएगा। हो सकता है दो या तीन दिन के लिए ये आईसीयू में भी भर्ती हो, पर इनके जान को कोई खतरा नहीं होगा। ये आराम से वापस कंफर्टेबल जीवन जिएंगे और प्रोग्रेस भी करेंगे। क्योंकि जब चेंज ओवर होता है तो हो सकता है व्यक्ति के जीवन में उस पीरियड में दो से चार दिन का कोई ऐसा फेस आता है जिसके अंदर हॉस्पिटलाइजेशन होता है, पर जान को कोई खतरा नहीं होता और सीधा जीवन। और ऐसा चेंज ओवर मैंने बहुत लोगों के पाम में देखा है। हाँ, एक दो दिन या चार दिन व्यक्ति को हो सकता है आईसीयू में रहना पड़ता है, पर उसके सिवा कोई तकलीफ नहीं होती, व्यक्ति वापस अच्छी तरह से जीवन जीता है और काफ़ी अच्छी जीवन रेखा है, कोई टेंस लेने की आवश्यकता नहीं है। अब चलते इनकी फेट लाइन। फेट लाइन को भी देखें तो मोटी होके शुरुआत हुई और ये सीधी चलकर इस तरह से आगे बढ़ रही है। तो काफ़ी नॉन स्टॉप, यानी इनको कमाई के साधन हमेशा बने रहते, एक तो ये एक चीज़। और इस पर कोई ऐसा मेजर वार नहीं आ रहा है कि व्यक्ति को बहुत सारा आर्थिक नुकसान हो या ऐसा, ऐसी कोई चीज़ यहाँ पर दिखाई नहीं दे रही है। एक फेट लाइन दूसरी फेट लाइन को काट रही है तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है और कंफर्टेबल इनकम स्रोत बने रहेंगे। और जैसे जैसे रेखा उम्र बढ़ती जा रही है, पतली होती जा रही है, तो जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी वैसे वैसे इनकम इंक्रीज होती जाएगी और मल्टीपल इनकम के स्रोत भी इनके जीवन में निर्माण होंगे। हाँ, इस पार्ट में एक कट जरूर लगा है, तो हो ना हो ये वही तिरयालीस फोर्टी फोर के फोर्टी थ्री फोर्टी फोर के आसपास का ही पीरियड है और उसके बाद कंफर्टेबल ही है, तो कोई टेंस लेने की आवश्यकता नहीं। बहुत बार हमारे पास ज़्यादातर तकलीफ़ के समय पाम आते हैं और ये कोई ज़्यादा मेजर तकलीफ़ वाला पाम नहीं है। ये जिज्ञासावश इन्होंने भेजा लगता है। आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।